नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
वेटरन एक्टर सुरेश ओबेरॉय हालिया रिलीज फिल्म animals में रणबीर कपूर के दादा के रोल में नजर आए। अब एक इंटरव्यू में उन्होंने अपने बेटे एक्टर विवेक ओबेरॉय के चर्चित रिलेशनशिप पर बात की। उन्होंने बताया कि विवेक और ऐश्वर्या राय के बारे में उन्हें डायरेक्टर राम गोपाल वर्मा ने जानकारी दी थी। इंटरव्यू में सुरेश ने यह भी बताया कि आज भी सलमान खान और अमिताभ बच्चन के साथ उनके अच्छे संबंध हैं। एक इंटरव्यू में सुरेश ने कहा कि मुझे कई चीजों के बारे में पता नहीं था, मुझे इस बारे में रामू ने बताया था। उनसे पहले भी किसी और ने मुझे इस बारे में जानकारी दी थी। ऐसा ऐसा है, कोई फ्रेंड आती है। मैंने विवेक को समझाया था कि मत करो, कम से कम शूटिंग में मत करो, जो अलग करना है करो, पर अब कोई किसी को कितना ही समझा सकता है। इंटरव्यू में सुरेश ने यह भी बताया कि ऐश्वर्या विवेक के साथ एक बार उनके घर भी आई थी। सुरेश ने कहा, जब वो लड़की हमारे घर आई थी तो मुझे बहुत अच्छा लगा। आपके बेटे की फ्रेंड घर आएगी तो आप क्या करोगे? प्यार ही करोगे ना? मुझे ये नहीं पता था कि पीछे क्या पक रहा है। वहीं जब सुरेश से पूछा गया कि विवेक और ऐश्वर्या की इस हिस्ट्री से उनके और अमिताभ के रिश्ते पर कोई असर पड़ा, तो सुरेश ने कहा कि मैं कभी मिस्टर बच्चन का फ्रेंड नहीं था, मैं सिर्फ उनका को स्टार था। हमारा रिश्ता इंडस्ट्री वाइज था। हाँ, उन्होंने मुझे अपने बर्थडे पर इनवाइट किया था और बहुत सारी चीजें हम लोग पता भी नहीं चलने देते हैं, पर हम जब भी मिलते हैं तो बहुत अच्छे से मिलते हैं। सुरेश ने आगे कहा, इंडस्ट्री में आज भी बच्चन साहब मिले या सलमान खान मिले तो बहुत अच्छे से मिलते हैं। सलमान मेरी बहुत इज्जत करता है, मुझसे मिलता है तो सिगरेट पीछे छिपा लेता है, रिस्पेक्ट से बात करता है। सलीम भाई की मैं बहुत इज्जत करता हूँ। विवेक उनके पैर छूता है। अभी कुछ ना कुछ होता है तो होता है, उससे हमारे रिश्ते तो नहीं बिगड़ जाते ना।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।